Hello friends, good morning and स्वागत आपका pkm_special_classes में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे उत्तर प्रदेश स्पेशल का जीके का सेट नंबर थ्री और इस सेक्शन में हम कवर करेंगे उत्तर प्रदेश के जो पक्षी विहार हैं और वन्य जीव अभ्यारण्य है, इससे रिलेटेड और प्रमुख खनिज जो हो गए, वन संपदा और कार्यक्रम और योजनाओं से संबंधित जितने भी प्रश्न प्रीवियस ईयर में बने हैं इसको हम कवर करेंगे। इसलिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहें। तो फ्रेंड्स, इसका पीडीएफ अगर लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लीजिए। जैसे वीडियो खत्म होगा आपको पीडीएफ इसका मिल जाएगा। अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप रेगुलर अपडेट के साथ वीडियो को प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वीडियो में या सिलेबस जो है वीडियो के Re-exam में यहाँ से UP स्पेशल के आपके दस क्वेश्चन आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स विश्वास मानिए इस वीडियो को आप डेली देखते हैं, सात से आठ वीडियो अपलोड होगा। तो फ्रेंड्स आपके दस क्वेश्चन जो है इस वीडियो से बाहर नहीं जाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो आज का पहला प्रश्न यहाँ पर है, बखीरा पक्षी विहार स्थित है। पहला क्वेश्चन है कि बखीरा पक्षी विहार कहाँ स्थित है। तो देखिए यहाँ पर पक्षी विहार की बात करें तो पक्षी विहार वर्तमान में उत्तर प्रदेश में चौदह पक्षी विहार हैं। कितने हैं? चौदह पक्षी विहार है। तो यहाँ पूछ रहा है बखीरा पक्षी विहार कहाँ स्थित है, तो संत कबीर नगर में है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संत कबीर नगर में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न वृक्षों में कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है, यानी उस वृक्ष का नाम बताना है जो पर्यावरण संकट उत्पन्न करता है, यूकेलिप्टस होता है, जिसको अगर साधारण भाषा में कहा जाए तो इसको कहते हैं सफेदा। क्या कहते हैं? सफेदा। सफेदा से जो है यानी यूकेलिप्टस जो है पर्यावरण संकट उत्पन्न करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है? उन्नाव में स्थित है। देखिए सबसे पहला पक्षी विहार की बात करें, सबसे पहला पक्षी विहार ये नवाबगंज पक्षी विहार है और उत्तर प्रदेश में पक्षी विहार की संख्या चौदह है। और नवाबगंज पक्षी विहार को और किस नाम से जाना जाता है? तो चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार के नाम से जाना जाता है, जिसका क्षेत्रफल कितना है? टू पॉइंट टू फाइव वर्ग किलोमीटर है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। यह इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यह सबसे पहला पक्षी विहार है, इसी की वजह से यह इम्पॉर्टेंट है। तो पूछेगा उत्तर प्रदेश का सबसे पहला पक्षी विहार कौन सा है, तो नवाबगंज पक्षी विहार या चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार है। कहाँ स्थित है? उन्नाव में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौरासी में हुई। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई? तो प्रदेश में अभी हमने बताया कि सबसे पहले किस पक्षी विहार की स्थापना की गई, तो नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना की गई। इसकी स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना की गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे स्थित है? उन्नाव में स्थित है। बात करें यहाँ पर जो अन्य पक्षी विहार दिए गए हैं, सांडी पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो सांडी पक्षी विहार हरदोई जिले में स्थित है। अगला है समान पक्षी विहार। समान पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के यहाँ पर मैनपुरी जिले में स्थित है। नेक्स्ट है सुर सरोवर पक्षी विहार। तो सुर सरोवर पक्षी विहार कहाँ स्थित है? यह आगरा में स्थित है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, करा कि प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? विस्तृत पक्षी विहार का अर्थ हो गया कि सबसे बड़ा पक्षी विहार। तो यहाँ से चार टाइप के प्रश्न बनेगा, ठीक है। पहला बनेगा कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश में कितने पक्षी विहार हैं? चौदह पक्षी विहार हैं। सबसे पहला पक्षी विहार कौन सा है? चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार। और पूछेगा सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है? तो लाख बहोस पक्षी विहार है। यह कहाँ पर स्थित है? कन्नौज में स्थित है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सबसे विस्तृत पक्षी विहार कौन सा है? लाख बहोस पक्षी विहार। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर सुमेलित करना है। कह रहा है कि नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव जिले में स्थित है। तो यहाँ पहले का दूसरा हो जाएगा। कह रहा है कि ओखला पक्षी विहार कहाँ पे स्थित है? तो ओखला पक्षी विहार आपके यहाँ पर गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में है। ओखला पक्षी विहार गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर में है, तो यहाँ पर गौतम बुद्ध हो जाएगा। समसपुर पक्षी विहार कहाँ है? रायबरेली में है। और पार्वती अरंगा पक्षी विहार कहाँ है? गोंडा में है। तो यहाँ पर हमने सही मिलान कर लिया यहाँ पर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट है। कह रहा सोनभद्र में निम्न धातुओं में कौन कौन पाई जाती है? यानी सोनभद्र में कौन कौन सी धातु पाई जाती है, आपको यहाँ पर पिक आउट करना है। तो भैया एंडालुसाइट, डोलोमाइट, पायराइट, ये तीनों चीज़ें जो है सोनभद्र में पाई जाती हैं, जबकि यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? ललितपुर में पाया जाता है। इसके वजह से यहाँ पर सही चयन क्या हो जाएगा? दो तीन चार, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था, अब एक पारिस्थितिक आतंकवादी माना जाता है? तो किसको माना जाता है? यूकेलिप्टस को माना जाता है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए एक क्वेश्चन और पूछता है, कहता है कि सबसे पहले सामाजिक वानिकी शब्द का प्रयोग कब किया गया था? तो सामाजिक वानिकी शब्द का सबसे पहले प्रयोग उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सामाजिक वानिकी का प्रयोग सबसे पहले जो है शब्द का प्रयोग कब किया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? तो प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार कौन सा है? महावीर स्वामी वन्य जीव विहार है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए कहाँ स्थित है? ललितपुर में स्थित है। वन्य जीव विहार की बात करें तो ग्यारह वन्य जीव विहार हैं और सबसे पहला वन्य जीव विहार कौन सा है? तो सबसे पहला वन्य जीव विहार आपका चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार कहाँ है? चंदौली में स्थित है। इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई। कई बार पूछा है तो उन्नीस सौ सत्तावन याद रखिएगा। और सबसे बड़ा वन्यजीव विहार अगर पूछे तो सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर वन्यजीव विहार है। यह कितने जिलों में फैला है? पांच जिलों में। कौन कौन से? मेरठ, मुजफ्फरपुर, हापुड़, अमरोहा और बिजनौर में फैला हुआ है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन का होना आवश्यक है? तो एक बटे तीन भाग पर वन होना आवश्यक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, राज्य में एस्बेस्टस पाए जाते हैं। तो राज्य में एस्बेस्टस कहाँ पाए जाते हैं? मिर्जापुर जिले में पाए जाते हैं। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्य जीव विहार की स्थापना की गई? तो अभी हमने बताया कि उत्तर प्रदेश का सबसे पहला वन्य जीव विहार कौन सा है? तो यह चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार है, चंदौली में स्थित है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, राज्य में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है, यह कहाँ किया जा रहा है? तो बब्बर शेर सफारी की स्थापना जो है इटावा जिले में की जा रही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम ट्रिक से भी याद रख सकते हैं कि जैसे ही शेर हमारे पास आता है हम लोग उसको कैसे मारते हैं? ईंट से मारते हैं। तो ईंट फार इटावा हो जाएगा और शेर से हो जाएगा बब्बर शेर सफारी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है। तो यूरेनियम उत्तर प्रदेश में कहाँ उपलब्ध है? तो ललितपुर में स्थित है। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? ललितपुर जिले में पाया जाता है। देखिए ये वाला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में यूरेनियम कहाँ उपलब्ध है? ललितपुर जिले में। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, देखिए लोअर 2003 में पूछा गया है कि कथन दिया हुआ है और कारण। तो पहला कथन है वन नवीनीकरण संसाधन है, तो बिल्कुल सही है कि वन जो होते हैं ये नवीनीकरण संसाधन होते हैं। और दूसरा दिया है कि वन क्या करते हैं, ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर दोनों तो सही हैं, कथन और कारण दोनों सही हैं, लेकिन आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं करता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना उत्तर प्रदेश में कब से चलाई जा रही है? तो द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना उत्तर प्रदेश में 2001 से चलाई जा रही है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी यहाँ पर 2001 में चलाई जा रही, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार पाए जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? सिंगरौली क्षेत्र में पाए जाते हैं। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सिंगरौली क्षेत्र में। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें ताकि सभी के पास यह वीडियो पहुंच सके। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करें सही उत्तर चुने। यहाँ सोनभद्र में क्या पाया जाता है? तो सोनभद्र में यहाँ पर जो है चूने का पत्थर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? चूने का पत्थर। प्रयागराज में क्या पाया जाता है? शीशे वाली यहाँ पर बालू पाई जाती है, यानी ग्लास सैंड। प्रयागराज में यहाँ पर बालू, शीशे वाली बालू पाई जाती है। ललितपुर में तांबा पाया जाता है। मिर्जापुर में जो है नॉन प्लास्टिक फायर क्ले पाया जाता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा कि सोनभद्र में क्या पाया जाता है? चूने का पत्थर। प्रयागराज में ग्लास सैंड पाया जाता है। ललितपुर में तांबा पाया जाता है और मिर्जापुर में नॉन प्लास्टिक फायर क्ले पाया जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? यानी उत्तर प्रदेश का सबसे वनाच्छादित जिला कौन सा है? तो सोनभद्र हो जाएगा। अगर बात करें उत्तर प्रदेश में सबसे कम वनाच्छादित वाला जिला कौन सा है तो भदोही हो जाएगा। कौन सा? भदोही। यानी उत्तर प्रदेश में सबसे कम वन कहाँ पाए जाते हैं? भदोही में। और सबसे अधिक वन कहाँ पाए जाते हैं? सोनभद्र में, चाहे प्रतिशत के रूप में हो चाहे सिंपल के रूप में हो। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ पाया जाता है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, आजमगढ़, प्रतापगढ़, हरदोई और बलिया। तो यहाँ पर सुरहाताल पक्षी विहार जो है बलिया में पाया जाता है और इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में सुरहाताल पक्षी विहार की स्थापना हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, आपको सुमेलित करना है, कह रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो कोयला कहाँ पाया जाता है? सिंगरौली सोनभद्र में, बिल्कुल सही है। बलुआ पत्थर कहाँ पाया जाता है? मिर्जापुर में। सिलिका बालू कहाँ पाया जाता है? यानी ग्लास सैंड प्रयागराज यानी आपका इलाहाबाद में पाया जाता है। और यूरेनियम कहाँ पाया जाता है? यूरेनियम ललितपुर में पाया जाता है, झांसी में नहीं पाया जाता है। इसके वजह से यहाँ पर डी वाला ऑप्शन गलत है।
चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? तो पूछ रहा है प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कौन सा है? हस्तिनापुर वन्य जीव विहार सबसे बड़ा है। अगर सबसे छोटा वन्य जीव विहार पूछे तो महावीर स्वामी वन्य जीव विहार हो जाएगा। ये कहाँ है? ललितपुर में है। तो सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कहाँ है? हस्तिनापुर में है। यह पांच पांच जिलों में फैला हुआ है। कहाँ कहाँ? मेरठ, हापुड़, अमरोहा, बिजनौर और Muzaffarnagar. M H A B M, इसको याद रखिएगा, M H A B M यानी मेरठ, हापुड़, अमरोहा, बिजनौर और मुजफ्फरनगर। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन से हैं? तो रॉक फास्फेट और डोलोमाइट पाया जाता है। डोलोमाइट कहाँ पाया जाता है? सोनभद्र में। और रॉक फास्फेट कहाँ पाया जाता है? तो रॉक फास्फेट आपका पाया जाता है, ये ललितपुर में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? तो भैया चूना पत्थर पाया जाता है, बॉक्साइट पाया जाता है, जिप्सम पाया जाता है, लेकिन अभ्रक नहीं पाया जाता है। अभ्रक कहाँ पाया जाता है? आंध्र प्रदेश में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से यूरेनियम कहाँ मिलता है? तो यूरेनियम उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में मिलता है। तो सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next and last question है कि राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य किस राज्य का हिस्सा नहीं है? पीसीएस प्री 2020 में पूछा गया लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो हो सकता है कि आपको वीडियो के एग्जाम में यह क्वेश्चन देखने को मिल जाए। तो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य जो है तीन जिलों, तीन जिले में स्थित है। कहाँ कहाँ? उत्तर प्रदेश, कहाँ कहाँ? देखिए उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में और राजस्थान में। यूपी, मध्य प्रदेश और राजस्थान में राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य स्थित है, जबकि हरियाणा में यह स्थित नहीं है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने 26 क्वेश्चन कवर किया, जितने भी प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे। वन्य जीव अभ्यारण्य, पक्षी विहार, प्रमुख खनिज, वन संपदा, प्रमुख कार्यक्रम यो, योजनाएं। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो, क्योंकि यह वीडियो जो है आपके लिए वरदान साबित होगी, क्योंकि जैसे ही आपका ग्राम पंचायत अधिकारी का पेपर होगा आपको यहाँ से एक से दो प्रश्न जो है देखने को हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं। ठीक है, तो बस अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।